बिस्मिल्ला एर एमान एर रहीम शुरू करती हूँ अला के नाम से जो बड़ा महरबान और निहायत रहाम करने वाला है अस्सलावलेकुम विवार्ड उम्मीद करती हूँ आप सब खारी अस्से होंगे और दुआ करती हूँ आप जहां रहें खुश रहें अबाद रहें आज हम बना रहे हैं बहुती जबरदस एक प्राइड राइस यह बहुती जबरदस बनते हैं और बहुती जल्दी बन जाते हैं तो चलिए गाइस इसको बनाना स्टार्ट करते हैं हमें जो समान चाहिए हमों नोट कर लेते हैं ये गाईज दो बड़े साइज के आलू थे मैंने इनको जोहे बॉल करके इस तरहां से cut कर लिया है और दो अधद अंडे dictionary एं हमने कुझीवी मेच वन टीसपों ये हे एक अधद गाजर मैंने इस तरहां से इसको कदू कष्श कर लिया है एक मैंने शिमला मिर्श्री है, मैंने इस तरह आपको कट कर लिया है तो चलिए गाइज इसको बनाने स्टार्ट करते हैं मैंने एक फ्राइपार में 4 टेबली स्पून ऑल डाल दिया है और इसमें सबसे पहले हम आलू को आड़ करेंगे क्योंकि आलू हमने बॉयल करेंवे थे इसमें थोड़ा बहुत जो पानी है वो खतम हो जाएगा और ये थोड़े से क्रिस्पी हो जाएंगे इससे बहुत जबरदस फ्लेवर भी आता है इसका तो गाइस तकरीबन 2 मिनिट हम इसको फ्राइप करेंगे और सब्जिया आपको पसंद में आयट कर सकते है इस में इसमें सब्जिया आयट करदी है और और गॉutट्वी मेस लिएट कर देंगे और ये बहुत ही जल्दी बनजाते है चमल बहुत ही जबरदस लगते है यह देखिए मैंने इनको भी मिला लीए इसके साथ हम इसको अच्छे से मिला देंगे और मिलाने के बाद इसको आप मै el kowr लगा दूँ G तक्रीबथन एक मिनिट के लिए ताकि यह जो सब्सक्न के लिए यह पक जाएं हमे जादा इनको बहुत जादा पकाना नहीं है एक मिनिट के लिए हम kowr लगाएंगे guaf तो मिलते हैं एक मिनिट के बाद ये देखी गाइस मैंने ये दो अंडे हैं इसमें जरा सा मैंने एक चुटकी फूट कलर एड करा है ओर इंज फूट कलर है इसको जर्दे का रंग भी कहते है और थोड़ा सा मैंने इसमें नमक एड कर दिया था तकरीबान अन्हाफ टीशपू और इनको अच्छे से फेट लिया है ये देखिए गाइस एक मिट हो गया है और हमारी जो सब्जियां है ये फाइनल पक चुकी है और बहुत ही जबदस खुछबू आ रही थी इसमें से अब हम इनको साइड में कर देंगे और फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे जैसे कि हम च ये देखिए गाइस मैंने जो अंडा हमने फेट के रखे हुए थे वाइड कर दिये हैं और अब हमें जो है इसको हलके आज से मिलाना है बहुत जादा नहीं मिलाना ताकि ये बहुत छोटे छोटे पीस ना हो जाए थोड़े हमें इनके अंडे के बड़े पीसिंस चाहिए ह में बहुत जादा हमें नहीं मिलाना है इसको और फ्लेम को बिलकुल लो रखना है ताकि जो साइड में सब्जियां है वो जले नहीं और ये देखिए गाइस अब थोड़ी सी देर बाद में इसको मिला रही हूँ एक मिनिट के लिए आप इसको ऐसे ही छोड़ दें और फिर इसको अच्छे से मिला लिया है अभी थोड़ी देर इसको चोड़ने के बाद दुबारा हम इसको अच्छे से मिलाएंगे ये देखिए हमारा जहे अंडे बिलकुल पक चुके हैं और अब हम इसको सब्जियों के साथ मिला देंगे ये देखिए गाइस मैं इसको सब्जियो यह तो प्लागता है। इसे लाइक करें शेयर करें और कमेंट में मुह जरूर बताये करें कि मैं मेरी वीडियो रेसेपी जबूताएं हो और मैं आपके लिए टूपला पेस्ट और में सब्सक्राइब दी दूपल जरों, खिंप विए हैज आदा किलो अदे चावला तो फिस मैंने विगो दिया था लस्टन अद्रा का पेस्ट है वन टीस्पून एक छोटी सी मैंने प्याज ली है एक कनौर क्यूप का क्यूप्स लिया है चार से पांच अज़ाद हरी मिर्चे है थोड़ा सा यह पोदीना है तो चलिए गाइस इसको बनाना स्टार्ट करते हैं मैंने ए प्यास ब्राउन हो रही है आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन को दबाना ना भूले ताके आपको मेरी वीडियो बारवाद देखने को मिले यह देखी गाइस हमारी प्यास ब्राउन होने शुरू हो गई है और यह चावल जो है बहुत ही जबदस बनते हैं बिल्कुल प्लाव के जैसे इनका जायका होता है आप घर में नॉर्मली इस तरह से राईस बना सकते हैं यह देखिए हमारी जो प्यास ब्राउन हो गई है अब हम इसमें लस्टन अद्रा का पेस्ट एट कर देंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे बहुत ही ज अच्छे जब जाती है तो इसमें ब्लास्ट हो जाता है तो इसलिए आप इसमें पानी आड़ कर दें अच्छे से घुल जाए और इसको थोड़ा सब मिलाने के बाद हम इसमें कनॉर क्यूब्स जो हमने एक रखा हुआ है वह एट कर देंगे तो गाइस यह देखिए मैं जो सेला चावल लिए थे और इनको 2 ृध पहले ही भिगो दिया था अगर आप लोग कोई और से चावल लें तो आप अपने जहें चावलों के हिसाब से पानी वगारा अपण करियेगा यह देखिया मैं इसमे चावल एड कर रही हूँ और मैं ज्यादा इसमें पानी नहीं नमक अपने टेस्ट के हिसाब से कम्याज़ादा कर सकते हैं देखिए गाइस मैंने जो है नमक डालने के बाद इसको अच्छे से मिला दिया है और अब हम इसको जब तक पकाएंगे जब तक इसका पानी जो है कम नहीं हो जाता मैंने इस पे cover लगा दिया था ताकि अच्छे से ये पख जाए ये देखिए गाइज अभी भी इसमें पानी है अभी मैं दुबारा इसको जो है तकरीबन एक से देड़ मिनिट दुबारा पकाऊंगी और flame को हमें medium रखना है high नहीं रखना है ये देखिए मैं दुबारा इसम मिलते हैं एक मिनिट के बाद ये देखिए एक मिनिट हो गया था और इसका पानी जो है तकरीबन कम हो चुका है बहुत ही और अब हम इसमें कुछ चीज़े और एट करेंगे हम चामलों को अच्छे से मिला लेंगे और अब मैं इसमें एट कर रही हूँ वन टेबली स्पून वनेगर ये देखिए गाइस मैंने इसमें एक चमचा सिरका आट कर दिया है और ये है सोया सॉस वन टेबली स्पून ये भी आट कर दिया है और अब हम इसमें आट करेंगे चिली सॉस ये देखिए गाइस ये भी आट कर दिया है मैंने और इनको अब हम अच्छे से मिला ले यह चुपकेंगे नहीं आपस में और यह बहुत ही खिले खिले और बहुत जबर्दस बनेंगे और इनका फ्लेवर भी बहुत ही जबर्दस होगा और अब इनको मिलाने के बाद हम इसको दम पर रख देंगे तकरीबन 15 मिनित के लिए जब तक यह इनका पानी बिल्कुल खतम नहीं हो जाता और इनमें अच्छी से स्टीम नहीं बन जाती यह दिखिए गाइस 15 मिनित हो गए थे और हमारे चामल माशालला से बिल्कुल तयार हो चुके हैं और बहुत जबर्दस यह दम हो गए थे तो अब हम इनको थोड़ा सा मिलाने के बाद इसमें जो हमने अपनी परजियों का लुक इतना जबर्दस लग रहा है अब हम इसमें चामलों में एड करने के बाद इसको अच्छे से मिला लेंगे और यह देखिए हमने सारे इसमें एड कर दिये हैं और अब हम इसको अच्छे से मिलाएंगे और मिलाने के बाद हम दुबारा से इसमें कवर नहीं हो और पॉदिनाइट करने के बाद भी हम इसको और जादा मिलाएंगे और इसको एक मिनिट के लिए हम दुबारा से कवर लगा देंगे यह एक प्राइड राइस बहुत ही जबर्दस बने थे आप लोग भी इसको ज़रूर बनाईगा और आपने देखा कि हमने कितने कम समान से और कितने कम टाइम में यह कितने जबर्दस जहर राइस तयार किये हैं तो आप भी इसको ज़रूर बनाईगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताईगा कि आपको मेरी यह रेसिपी कैसी लगी तो गाइस यह देखिए मैं इसको अच्छे से मिला दिया है और अब मै आपको दिखाती हूं डिश आउट करके यह देखिए गाइस माशला से हमारे एक प्राइड राइस तयार है कितना जबर्दस लुक लग रहा है इनका और गाइस यह देखिए मैं इसमें केचप भी एड़ कर दिया था बहुत ही जबर्दस फ्लेवर लग रहा था केचप के स साथ इसका और बहुत ही जबर्दस बने थे यह आप भी इसको जरूर बनाएगा और मुझे बताइगा कि आपको मेरी यह रेसिपी कैसी लगी मैं आपके लिए बहुत ही असान रेसिपी लेके आती हूं और बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपिया लेके आती हूं बहुत स्वार्थ